इवी एम जिंदा है कि मर गया मुझे तो लगता था कि साथ इस बार वो इवी एम की अर्थी निक्या जुलूस निकालेंगे ये शडियंत्र का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माफ नहीं करेगा मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर आप डेमोक्रेसी और ये दुनिया में जाकर बता रहे हैं नहीं नहीं हमारे देश में डेमोक्रेसी साथ कुछ नहीं को मोधी बैठ गया है यह चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया जब 4 जून के नतीज़े चल रहे थे मैं तो अपने काम में कुछ वैस्त था कि बाद में फॉन्फि है कि मर गया है कि क्योंकि यह लोग ताय करके बैठे थे कि भारत के लोगतंत्रों लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए और लगा तार इविएम को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साइद इस बार वो इविएम की अर्थी निक्का जुलूस नेका लेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इविएम ने उनको चुप कर दिया यह ताकत है भारत के लोगतंत्रों यह ताकत है भारत के निस्पत्ता की यह भारत है भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की चुनावायों की और मैं मानता हूं कि यह आशा क करता हूं कि पांच साल तो अब इवी एम साइद मुझे नहीं शुराइज देगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद इवी एम को लेकर करके नाजने की चुरुआ करीए लेकिन के सुद्रे के सब्बाव नहीं बहुत कावब है आप देखिए चुनाओ के समय मैंने पहली बार देगा शायद हर तीसरे दिन इलेक्षन कमिशन के काम में रुकावट आए इसके लिए सुप्रीम कौर्ड के दरवाजे खट-खट आए गए बाटी बाटी के अप्लिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंत्र के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास ऐसे लोग सुप्रीम कौर्ड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका निरंतर प्रियास करते रहें और चुनाव आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पी कबर्स में चुनाव के पी कबर्स में यहने कितनी निराशा लेकर के यह लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आए हम दुनिया के सामने भारत को भी बद्दाम कर लें यह शड़ियंत्र का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब इवी इनका विरोध करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूँ मैं मानता हूँ यह लोग मन से पिछली शताबदी के सोच वाले लोग है वे टेक्नोलोजी को महत्व न समतने हैं तेक्नोलोजी स्विकार करने को त्यार है और यह सिर्फ इवी में दिखाई दिया ऐसा नहीं यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा हाँ हिंदुस्तान के ल प्रथे हमें आधार की प्द्री से आगे बढ़नाब आपं से मदद कर सकते हैं उस आधार को रोकने के सुप्रीम कोड में बार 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 जाकर के परिशानिया पता है यह प्रगतिर के विरोधी आधुनिक्ता के विरोधी टेक्नोलोजी के विरोधी इंडी एलाइंस हमने देखा है कि साथियों इस देश के लिए यह भी चिंता का विशा है कि विश्व में भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाओ और कितना एक्स्ट्रीम है मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मधर आप डेमोकरिसी हैं और यह दुनिया में जाकर बता रहे हैं नहीं नहीं हमारे देश में तो डेमक्राइश जी सा कुछ नहीं को मोधी बैठ गया है और एक चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया कुछ तो गड़बड़की होगी यह जो इनकी मनस्तिती है भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रतिया विस्वात पड़ा कड़े का जो उनका सडियंत्र है मैं मानता हूँ कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता विशालता व्यापकता गहनता इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी ऐसे इस चुनाव के नतीजे में देख रहा है